Hi friends, welcome to my channel आज हम बनाने जारें गलोटी कवाब की रेसिपी जो बहुती टेस्टर व डिलिशयस बनती है यह जो आज की रेसिपी है यह बहुत हद्तक लखनों के तुंडे कवाब से मिलती हुई मैं यह नहीं कहूंगी कि यह उसी की रेसिपी ए क्योंकि अपनी रेसिपी होती है जिसमें वो सीक्रेट मसाले यह लेकिन काफी हद तक तो इसमें मेर। मिंस मैंने लिया है ख unfreeima 300 ग्राम जुसको जोमें दो के छान लिया था और मैंने दिया है कच्चा पपीता, एक फ्रुपड़ा, शाथ में एक इंच अगर और पांच से छे लस्ब, जिसको हम पीच लेंगे अब मिलाएंगे अपने फ्रीमे में नमक और जो पपीता, कच्चा और अगर लस्ब करेंगे अच्छे से अगर आपको पपीता अच्छे से नहीं पिस्पाया यह कोई बात नहीं इसे दुबारा भी ज्रैंट करेंगे मसाले लगाने के बाद तो आप इसको लगा दें अच्छे से और इसको हम रखेंगे कम से कम एक मिंटे के लिए ताकि अच्छे से गल जाए अब हम बनाएंगे कवाफ का मसाला इसमें हमने लिया है दालचीनी एक उप्रा सौफ वान टी स्पून खशखश ली है मैंने वान टी स्पून जीरा वन टी स्पून साबू दनिया जेड चमर तो बड़ी लाइची दो तेस पत्य और मैंने लिए काली मिर्च चाहँ एक छोटी सी दू मिख निकली भी होती है वह भी इसमें बहुछ टेस्टी लगती है वह भी मैंने लिए अब कुछ ड्राइफ रूट्स हम लेंगे मखाना, काजू, बजाम, चिरॉणजी और नारियल इसको भी हम रोस्ट करके पीस करेंगे तो सबसे पहले हम कवाप को मसाला तयार करते हैं, जिदने भी हमने खड़े मसाले लिये ते रोस्ट कर लेंगे और इसको हम ग्राइंड करींगे और अब हम इसमें डालेंगे ड्राइब फूट वो भी हम हल्के से प्राइब रोस कर लेंगे और उसको भी ग्राइब कर लेंगे प्राइ रोस्त करने और उसके बाद मैंने लिया हरी मिर्च दोस्त को मैंने ख्रश कर लिया है नीबू का रस नमस और लागमिच आप टेस्टे के खॉडिंग ले सकते हैं और मैंने साथ में लिया गुनिय चैने का पाउडर अगर आपके पास यह नहीं है तो आप बेसं को लाइं तो खड़े मसाले हमने फ्राइए किये ते उसको भी जो है हमने वीस लिया है और ट्राइफूट तो चली अब हम प्रीमा देख लेते हैं तीमा अच्छे से टंडर होगे है इसमें हम सबसे पहले बिलाएंगे अपना ड्राइफूट का मसाला जो पीस रखा था और जो भी कहते हैं चने का सप्की और जाप्रान में पानी में फिटो के रखना था वो हम डाल देंगे ताथ में प्यास तलकी हमने क्रेश की थी इसको भी हम इला जेते हैं अब हम इसमें डालेंगे बलाई एक से डियर चमच आप ले लें ये सारे इंवीडियंस मैंने 300 ग्राम पीमे के साफ से लिए अगर आप पीमा जाधा ले रहे हैं तो सारे इंवीडियंस को आप डबल लें अब मैंने इसमें डाला है नमक और मिरच इसको भी हम मिक्स कर लें अब हम अपना हाथ घीला करते जाएंगे और ऐसे हाथ में लें अफसे हमें लें अब पानी लगा के इसको ऩह से शेफ्या आप वह गिला करें एसको आफ जादा परपेच्शक मई घक और गए उसको हम पेन कर लियате हैं तो मैंने फैन गरम करीई और उसमेइं और इन आप ड प्रेकर के हम कवाब बनाते जाएंगे और इसमें डॉलिज शॉट हु इसको मीडियम फ्रेम पे फ्राइख लेगे तो चलिए आप इसको सर्व कर लेते हैं इसको निकाल लेंगे प्लेट में यह देखिए हमारे कवाब एकन तयार हैं बहुत ही सॉप और डिलीशेस बने हैं आप इसको ज़रूर ट्राइ करें यह आपको बहुत पसंद आएंगे और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया इसको मेरे हमगल रिक्वेस्ट को कि आप इससे सब्सक्राइब की हुए बिना ना जाएं और मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आता है लाइक और शेयर जबूर करें एक नए वीडियो के साथ आपसे